नमस्कार, आप देख रहे हैं Real Express. देश दुनिया की बड़ी खबरों में आपका स्वागत है। मैं शालिनी, आज के मुख्य समाचारों में बात करेंगे, लेकिन मुख्य समाचार की ओर बढ़ने से पहले एक नजर सुर्खियों पर। पीएफआई का काला कच्चा चिट्ठा, प्रदेश में तेरह हजार की फौज हवाला से करोड़ों का चंदा, ईडी के चौंकाने वाले खुलासे। दुष्कर्म के बाद नाबालिग को किया आग के हवाले, अस्पताल में मौत, आरोपी गिरफ्तार। दिल्ली कोचिंग सेंटर में हुई मौतों के मामलों में सुप्रीम कोर्ट आज करेगा सुनवाई, बेसमेंट में भर गया था पानी। आज रूस जाएंगे पीएम मोदी, ब्रिक्स समिट में लेंगे हिस्सा, राष्ट्रपति पुतिन से करेंगे मुलाकात। आज कानपुर से नौकायन अभियान शुरू करेंगे एनसीसी कैडेट, स्वच्छ भारत और सांस्कृतिक जागरूकता को देंगे संदेश। ये तो थी सुर्खियां, अब चलते हैं बड़ी खबरों की ओर। जांच के बाद तैयार किए गए डोजियर से पता चला है कि पीएफआई के केरल, कर्नाटक, तमिलनाडु, तेलंगाना, दिल्ली, राजस्थान, महाराष्ट्र, बिहार, पश्चिम बंगाल, असम, जम्मू और कश्मीर और मणिपुर में सैकड़ों सदस्य और कार्यालय हैं। आंध्र प्रदेश के कटप्पा जिले में शनिवार को एक युवक ने 16 साल की लड़की के साथ दुष्कर्म किया और फिर लड़की को आग के हवाले कर दिया था, जिसके बाद लड़की का इलाज राजीव गांधी आयुर्विज्ञान संस्थान में जारी था, लेकिन रविवार की सुबह लड़की ने दम तोड़ दिया। राष्ट्रीय राजधानी के एक कोचिंग सेंटर में सिविल सेवा की तैयारी कर रहे तीन अभ्यर्थी की मौत से संबंधित मामले में सुप्रीम कोर्ट सोमवार को सुनवाई करेगा। सुप्रीम कोर्ट की वेबसाइट पर अपलोड की गई सूची के अनुसार जस्टिस सूर्यकांत, जस्टिस उज्जवल भुइयां की पीठ इस मामले की सुनवाई करेगी। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी सोलहवें ब्रिक्स शिखर सम्मेलन में भाग लेने के लिए सोमवार को रूस के लिए रवाना होंगे। अपनी यात्रा के दौरान वे समूह के नेता और अन्य आमंत्रित अतिथियों के साथ द्विपक्षीय बैठक भी करेंगे। पीएम मोदी राष्ट्रपति व्लादिमीर पुतिन के निमंत्रण पर रूस जा रहे हैं। यह इस साल की उनकी दूसरी रूस यात्रा है। देश भर के एनसीसी के 500 से अधिक कैडेट अपनी तरह के पहले विशेष नौकायन अभियान पर सोमवार को रवाना होंगे। इस दौरान कैडेट तीन राज्यों उत्तर प्रदेश, बिहार और बंगाल में गंगा और हुगली नदी में नौकायन करते हुए लगभग 1200 किलोमीटर की दूरी तय करेंगे। कैसे लगे समाचार कमेंट करके जरूर बताएं। वीडियो पसंद आया तो लाइक कीजिए। देश और दुनिया की बड़ी खबरों के साथ अपडेट रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें। खबरों में अब तक के लिए बस इतना ही, फिर होगी आपसे मुलाकात। तब तक के लिए नमस्कार और देखते रहिए Real Express.